नाइन्टीज़ के दौर में अधिकतर जो एक्शन मूवीज़ होती थी, उनमें करप्शन एक बड़ा कॉमन मुद्दा होता था। मतलब भ्रष्ट नेता, भ्रष्ट सिस्टम और उसके खिलाफ लड़ता हमारा हीरो। कभी वो अकेला होता तो कभी ग्रुप के साथ। jawan में ही बहुत कुछ वैसा ही है, पर नए तड़के के साथ। आइए जानते हैं कि शाहरुख अपना जलवा दिखाने में कामयाब हुए या नहीं। अब फिल्म के डायरेक्टर एटली कहाँ तारीफ के काबिल है और कहाँ वो चूक गए। और वीडियो के अंत में मैं आपको बताऊंगा कि फिल्म में क्या चेंजेस होते हैं जिससे ये फिल्म और बेहतर बन पाती। नमस्कार दोस्तों, jawan की कहानी की बात करें तो फिल्म की कहानी में कुछ नयापन नहीं है। इससे पहले भी आपने काफ़ी सारी मूवीज़ में सेम टॉपिक पर फिल्में देख रखी होंगी। मतलब करप्शन से पीड़ित कुछ लोग एक साथ मिलकर सिस्टम को सुधारने की कोशिश में लगे हुए हैं। उन सबकी अपनी अपनी एक दर्दभरी कहानी है। किसी ने अपना बाप खोया है, किसी ने अपनी बीवी खोई है, किसी ने अपना बच्चा खोया है और किसी पर झूठे आरोप लगाकर उसे जेल में डाल दिया गया है। और ये सब कुछ पहले देखा हुआ लगता है। पर जो मेन चीज़ है वो ये है कि एटली ने बहुत ही नए तरीके से फिल्म को प्रेजेंट किया है, जिसके लिए उनकी तारीफ़ तो बनती है। फिल्म की सिनेमेटोग्राफी बहुत अच्छी है, हर सीन को बहुत ही अच्छे तरीके से शूट किया गया है। एक्शन सीन्स पर भी खूब मेहनत की गई है, जिन्हें देखने में मज़ा आता है। शाहरुख को फिल्म में नए नए गेटअप में दिखाया गया है और जब वो एक नए गेटअप में आते हैं तो उनकी जो एंट्री दिखाई गई है हर बार वो बहुत ही ज़बरदस्त दिखाई गई है। शाहरुख के फैंस थिएटर में सीटियाँ और तालियां मारते नजर आते हैं। शाहरुख की एक्टिंग की बात करें तो उनकी ये one of the best performance है। आ, वो दोनों रोल में खूब जमते हैं। फिल्म के गाने औसत हैं, कोई भी गाना मुझे तो खास अच्छा लगा नहीं, पर फिल्म का जो बीजीएम है बहुत ही बढ़िया है, जो फिल्म के हर सीन में जान फूंक देता है। दीपिका पादुकोण अपने छोटे से रोल में इम्प्रेस करने में कामयाब रहती हैं। नयनतारा का रोल काफ़ी बड़ा है फिल्म में, पर उसको सही तरह से यूटिलाइज नहीं किया गया है, स्पेशली इंटरवल के बाद। विजय सेतुपति ने भी अपना काम बढ़िया किया है, पर उनके जो रोल है उतना इम्पैक्टफुल नहीं है। उनके रोल को थोड़ा और बारीकी से लिखे जाने की ज़रूरत थी, यहाँ एटली चूक जाते हैं। फिल्म का स्क्रीन प्ले कुल मिलाकर बढ़िया है, जिस वजह से मूवी आपको इंटरटेनिंग लगती है। फिल्म बहुत सारे सोशल मुद्दों को भी छूती है, उससे रिलेटेड फिल्म में काफ़ी सीन भी हैं, पर जब आप थोड़ा लॉजिकल होकर सोचते हो तो काफ़ी सारी बातें आपके गले नहीं उतरती हैं। मतलब ये एक मसाला फिल्म है, इससे बहुत ज़्यादा उम्मीद मत रखना। मतलब ये ट्रिपल आर, बाहुबली और के जी एफ तरीके की मूवी नहीं है कि थिएटर से निकलने के बाद भी आपके जहन में बनी रहे। अब बात करते हैं कि फिल्म में क्या चेंजेस होने चाहिए थे जिससे ये मूवी और बेहतर बन पाती। सबसे पहले तो विजय सेतुपति का जो रोल है उसे और बेहतर तरीके से लिखा जाना चाहिए था। उनके रोल में डेप्थ नहीं है। जो चूहे बिल्ली का खेल नायक और खलनायक के बीच देखने को मिलना चाहिए वो इसमें मिसिंग है। फिल्म की कहानी में थोड़ा नयापन होना चाहिए था। कुछ सीन को छोड़ दे तो फिल्म प्रेडिक्टेबल लगती है। मतलब फिल्म में सस्पेंस एलिमेंट काफ़ी कम है। फिल्म में एक्शन सीन्स को तो बहुत अच्छे तरीके से फिल्माया गया है, पर उनमें से अधिकतर में डेप्थ की कमी है। जैसे मेट्रो वाला सीन, वह बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी थी कि मेट्रो के अंदर या बाहर या छत पर शाहरुख और नयनतारा के बीच काफ़ी अच्छी फाइट हो सकती थी, पर कुछ धमाकों, फायरिंग और कुछ स्लो मोशन सीन के साथ वो फाइट ख़त्म हो जाती है। और फिल्म का क्लाइमैक्स भी उतना मज़ेदार नहीं है, इससे ज़्यादा मज़ा तो जब इंटरवल होता है तब आता है। मतलब फिल्म के लास्ट में ना विजय सेतुपति और शाहरुख खान के बीच एक ज़बरदस्त फाइट सीन ज़रूर होना चाहिए था।
मतलब ये एक परफेक्ट फिल्म तो नहीं है, इसमें काफ़ी खामियां हैं, पर शाहरुख खान के फैंस के लिए ये एक मस्ट वॉच है। मेरी रेटिंग इस मूवी के लिए रहेगी three stars out of five. बाकी दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।